हेलो फ्रेंड वल्कम बैक अगें इन माई यूट्यूब चैनल और आज फिर से हैं एक नए वीडियो के साथ और आज इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं गूगल के नेस्ट हब डिवाइस के बारे में जो कि एक स्मार्ट स्पीकर और गूगल असिस्टेंट भी है यह बॉक्स के बाहर कियो है क्योंकि इस डिवाइस को मैं लाज्ट टू मन्स यूज़ कर रहा हूं और यह एक प्रोड़क्ट डिटेल विद्थ प्रोड़क्ट और पीछे में इसका एक स्पीकर है और इसके अंदर सारे कंपोनेंट है यह एक्चुली पावर सप्प्लाई से चलता है इसके अंदर कोई बैटरी वगरा नहीं होती है आप लोग यह देख सकता है अभी तक मैंने इसका लेमिनेशन वगरा कुछ नहीं हटा है ठीक है तो इ जब इसे पर्चेस करेंगे तो यह करेंबने इस तरह का बॉक्स में आएगा और इसके स्पेसिफिकेशन ऐसे है कि यह एक ब्लुटूथ स्पीकर भी है फर्स्ट अफल्स सेवन इंच का इसका डिस्प्ले है ठीक है और यह एक्चुली दो-तीन कलर में आता है यह मेरे पास एक वाइट भी आता है ठीक है और इसमें आपको एक साल की वारेंटी आपको मिल जाएगी ठीक है यह ब्लुटूथ और वाइफाई दोनों सपोर्ट करता है तो फोर इंटरनेट कनेक्शन के लिए आपको वाइफाई से इसको कनेक करना पड़ेगा तभी यह काम करेगा तो आप इस डिवाइस को as a smart photo frame के तरह भी यूज कर सकते हैं जो कि यह default होता है और सबसे बड़ी बात है कि इसमें sensor अगर आपका रूम का लाइट दिम है तो यह इसका brightness आप डिम हो जाएगा automatic अगर आपका रूम का लाइट मतलब totally bright है तो display bright हो जाएगा तो इस टाइप के features है Google map है इसमें Google calendar है और आप इसे कोई भी मतलब home assistant device आप इसे control कर सकते हैं ठीक है और सबसे बड़ी बात इस device का एक सबसे बड़ा benefit यह है कि इसमें Google के मतलब play store से आप कोई भी app install कर सकते हैं और यह easily available है यानि इसमें app support काफी जादा है तो हम लोग पहले सबसे पहले इस box के व जो आप इसे open करोगे तो इस box के अंदर आपको क्या मिलेगा वो मैं आपको दिखा देता हूँ ठीक है तो यहाँ पर आपका यह device रहेगा यह है आपका एक clip रहेगा जिससे यह wire आपको मतलब clip करके आपको मिलेगा ठीक है यह device यहाँ पर इस तरह से यह रखा रहेगा something like that okay तो इसको हम लोग बहार निकालते हैं और यह रहा इसके अंदर आपको एक user manual मिलेगा आप देख सकते हैं मैंने से खोला भी नहीं है ठीक है और इसके अंदर आपका यह charger रहेगा ठीक है और इस box में आपको कुछ नहीं मिलेगा समझ गे तो इससे करते हैं जल्दी से side म और हम लोग डारेक्ट आते हैं डिवाइस पर ठीक है और यह हो गया box आप एक वर फिर से देख सकते हैं box काफे decent है I generally like white and black color so box काफे decent है तो अब चलते हैं बात करते डिवाइस के वारेम यह इसका डिवाइस है इस डिवाइस से साथ आपको यह एक adapter मिलता है ठीक है इस adapter को आपको electricity से power supply देना होगा और यहां पर यह इसका जो है यह as a input यहां पर यह काम करेगा ठीक है और एक बात इस डिवाइस में आपको camera वगएरा नहीं मिलेगा लेकिन हाँ आप जो है वो music वगएरा सुन सकते हैं आप अपने कोई भी इसे command दे सकते हैं जैसे की hey google play music in youtube hey google or something like that ठीक है तो यह उस तरह से assistant के तरह यह काम करेगा और इसका speaker काफी loud है ठीक है सबसे पहले बात यह है यह कितने वाट का speaker है यह mention नहीं किया हुआ है product specification में लेकिन इसका speaker जो है normal near about मुझे लग रहा है कि 5 वाट 5 से 10 वाट का तो ज़रूर होगा जितना इसका loudness है with the vocal clarity ठीक ह यह मैं आपको next video में बताऊंगा और इसका मैं setup भी करके आपको दिखा दूंगा इस product के regarding अगर आपके पास कोई भी query या फिर कोई भी आपका doubt है या फिर यह कैसे काम करता है इसे लेना चाहिए या नहीं ठीक है तो आप लोग मुझे comment कीचे मैं उसके बारे में एक detail video बना